हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टू माई चैनल आज की वीडियो है हमारी एक डिजाइन वाली वीडियो जो कि हमने इस स्वेटर में दिया हुआ है यह स्वेटर न्यूबॉन वेवी के लिए बन रही है और अभी यह कंप्लीट नहीं हुई है इसके पार्ट वन पार्ट टू करके आते रहेंगे तो यह कंप्लीट हो जाएगी ठीके पार्ट वन आज आप देख रहे हैं जिसमें आप इसका डिजाइन सीख लेंगे उसके बाद पार्ट टू नेक से लेके आर्महुल तक पार्ट यहार महुल से आगे को उसके बाद कैप और सॉक्स की वीडियो आयेगी ठी तो प्लीज कॉमेंट जरूर कीजेगा ठीक है और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कर लिजेगा क्योंकि आने वाली हैं बहुत सुंदर- विटर आपको मिल जाएगे मेरे चैनल पर विजजेगा मेरे वीडियो देख रहे हैं मेरे वीडियो के शाल के चैनल का नाम आया हूए है निटिंग वीदधानी इस तरह से आया हुआ है यहां से यहां तक एक डिजाइन है फिर इसी को रिपीट करेंगे दूसरा डिजाइन फिर इसी को रिपीट करेंगे तीसर डिजाइन तो पहला डिजाइन देखिए यहां पर हमारे किनारे पर यहां मेरे बाजू वाला है यह जो पार्ट है बाजू व देने हैं दो फंदे आप उल्टे बनाएंगे फिर धागा आगे रहेगा और आप दो फंदों का एक करेंगे मतलब एक फंदा यहां पर naar ग narrator बेंगे फिर आपका एक फंदे सीधे बनाने के बद फिर वापस दो फंदों का एक करना अब यहां पर एक घट गया तो एक बड़ाना भी है तो वहां पर हम जाली देंगे फिर यहीं का सुरू का पूर्शन आता है पिर बीच वाले फंदे हैं ये बढ़ते जाएंगे दो थे फिर चार होंगे फिर छे होंगे फिर आठ होंगे और जो बीच के फंदे हैं ये घटते जाएंगे पहले पांच बनाने थे फिर तीन फिर दो तीन फिर एक दो नहीं तीन एक पांच तीन एक दो दो घटते जाएंगे तो ये घटते जाएंगे बस जाली यह यहां पर हमारा एक इदर की जौली बनेगी जहां पर आपको इदर बीदर भी जौली दिख्रीए और अगर अगर आप टूर। मैं हमा एतने लेनें डिखेए फंदे हमको चाहिए, एक ये चाहिए और नौ ये है, 10 हो गए, और एक ये चाहिए, 11, 11 फंदों में हमारा ये पैटन बैठता है, ठीक है, तो चलिए इसको बना लेते हैं, थोड़े से मैंने फंदे ले लिए यहां पे, इसमें बना लेती हूँ, मैं आपको दिखा देती होती तो मुझे बताईएगा comment कीजिएगा मैं आपकी help जरूर करोंगे ठीक है तो सबसे पहले पहली लाइन बनाएंगे बैक रो हम उल्टी बनाते हुए दो का एक कर लेंगे देखे धागा आ गए हमारा और यह जाली बनेगी तो दो फंदों का एक मतलब एक घट रहा है जाली से बढ़ रहा है बस यह हमारी बार बार सुरुवात की जाली ऐसे ही आएगी धागे फंदे को चेंज करके ठीक है अब हम कितने फंदे बनाएंगे एक दो तीन चार और यह पांच पांच फंदे सीधे बना लेंगे उसके बार यह छटवा और साथवा फंदा अब हमको कोई फंदा नहीं पलटना है जहां पहली जाली हम देंगे वहां पे हमको फंदा नहीं पलटना है दूसरी जाली जब हम देंगे वहां पे हमको फंदा नही लेंगे देखे नीडल में जब हम लपेटेंगे इसको थोड़ा टाइट रखेंगे ठीक है धीला नहीं रखना है इस तरह से खीच लेंगे उसके बाद हम यहां तक हमारा पैटन कंप्टीट हो गया यहां से यहां तक ठीक है एक उल्टा फिर हमारा नया पैटन शुरू होगा दूसरा उल्टा बनाएंगे दो उल्टे बना दे हमने ठीक है फिर वही रिपीट जैसे यहां पे हमने दो उल्टे बनाए थे धागा आगे था पहला फंदा हमने इस तरह से पलट लिया था दो फंदो का हमने एक किया था ठीक है फिर हम पांच फंदे सिंपल बनाएंगे ए एक, दो, तीन, चार, और ये पांच, ठीक है, फिर वापस आगे हम, इन दो फंदो को, दो का एक करेंगे, और धागा आगे करके, इस तरह से टाइट करके लपेट लेंगे धागे को, यहाँ पर जाली भी बनेगी, दो का एक भी कर लिया, हमने एक फंदा बढ़ा भी दिया, लास्ट फंदा हमारा, ऐसे आएगा, ठीक है, दो उल्टे आजाएंगे, तो यह हमने दो पैटर दे दिया है, बागे आप जब स्वेटर बनाएंगे, तब आपके समझना आजाएगा की, कैसे बनाना है, और बैक साइड में देखे, कहीं पे भी कोई सीधा फंदा नहीं है, तो बैक साइड की रो हमारी टोटली परलमा आएगी, मतलब उल्टी उल्टी आएगी, ऐसे ही, ठीक है, तो बैक वाली रो हम कंप्लीट कर लेते हैं, देखे, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप दोनु रो गिनते हैं, तो यहाँ पे हम फ्रंट वाली पहली और बैक दूसरी रो कंप्लीट करके आगे, ठीक है, अगर आप फ्रंट वाली ही गिनते हैं, सिर्फ क्योंकि फ्रंट वाले में ही हमारा डिजाइन देना है, तो हमने एक फ्रंट की कंप्लीट कर ली, अब आगे हम दूसरे फ्रंट में, ठीक है, पहला फंदा, दूसरा फंदा, दो थे हमारे पहले उल्टे अब 3 आ जाएंगे बढ़ते जाएंगे ये उल्टे फंदे बढ़ते जाएंगे बीच में सीधे फंदे घरते जाएंगे तीन पंदे आ गये देखे धागा आ गया हमको दो जाली भी देंगे यह दो का एक हो गया उसके बाद अब हमारे शिर्प उत्ती 1 रहएक दो ती पहले हमारे पास किते अगंगों हुआ थे अब यहां पर देखे एक फंदा सीधह की खिल गया हम दो करेंगे देखे घट ऊब privky करेंगे औंगे घट तो गया हमने हमने घटा तो दिया लेकिन यहां पर हमको जाली भी देनी ज़रूरी है धागा आगे करके ऐसे लपेट लेंगे वही टाइट करेंगे थोड़ा सा और यहां पर हमने दो उल्टे बनाये थे ना अब चार हो जाएंगे एक पर लएगे दो तीन चार ठीक है बढ़ते जाएंगे बीच में जो सीधे फंदे घट जाएंगे यहां के बढ़ते जाएंगे फिर हमारा धागा आगई है वापस हम यहांसे रिपीट पैटन कर रहे हैं पहले फंदे को हम पलट लेंगे ऐसे और दो फंदों का एक कर लेंगे इस तरह से, एक नट, इस तरह से ठीक है, उसके बाद तीन फंदे बनाने हमने एक, दो, तीन, फिर हम दो फंदों का एक करेंगे, लागा आगे और इस तरह से लपेट लेंगे, और सारे फंदे हम उल्टे बना लेंगे, तो दूसरी फ्रंट की रो हमारी कंप्लीट हो गई है, देखे, बैक रो हमको पूरी परले में बनानी है, तो बैक रो को हम कंप्लीट कर लेते हैं, देखे, फ्रंट के दो रो कंप्लीट हो गए, मतलब दो जाली आ गए, ठीक है, अब फिर से आ गए हम फ्रंट वाली रो में, यहाँ पर देखे, पहले रो में हमारे दो उल्टे थे, दूसरी रो में तीन उल्टे थे, अब एक और बढ़ जाएगा, चार उल्टे हो जाएगे, देखे, चार उल्टे करने के बाद, आगे हम जाली के पास, जब बनाने लगेंगे, आपको अंदाजा भी आ जाएगा पहले पास थे, फिर तीन थे, अब एक सीधा रह गया, अब यहाँ पर दो फंदे हमको इन दोनों को एक करना है, दो का एक कर लेंगे, देखे, अब यह रेखे, बीच में हमारे उल्टे फंदे हैं, धागा आगे करेंगे, इसी तरह से लपेट लेंगे, थोड़ा टाइट यहाँ पर, और सारे फंदों को हम उल्टा करेंगे, पहले दो थे, फिर चार हुए, अब छे हो गए होंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और यह छे, देखे, छे हो गए उल्टे वाले, अब यह जाली वाला फंदा आ गया है, धागा आगे ही रखेंगे, पहले फंदे को हम इस तरह से पलट लेंगे, ऐसे, और इन दो फंदों को दो का एक कर लेंगे, फंदा एक कम भी हुआ और जाली से बढ़ भी गया, ठीक है, उसके बाद एक फंदा हम सिंगल बनाएंगे, और फिर इन दो फंदों को दो का एक करेंगे, कम कर दिया, और बढ़ा भी लेंगे गयारे जाली से धागा आगके करके इस तरह से लपेट लेंगे और सारे फंद को हम बना लेंगे लास्ट फंदे को मेरे सीधा करने की आदत है हमेशा क्योंकि देखे यहां पहे की लेटी नहीं आया है लेकिन यहां की रो कंप्लीट कर लेते हैं परल में यह देखे थोड़ा सा डिजाइन बनके आ गया है अब फिर से हम लास्ट वाली रो बनाएंगे चौथी रो फ्रंट की चौथी रो देखे दो उल्टे थे अब किते उल्टे हो गए तीन चार और यह पांच पांच उल्टे हो गए हमारे पास धागा आ गई है अब क्या करेंगे अब हमारे पास तीन फंदे बचे हुए हैं देखे एक दो तीन बचे हुए हैं तो धागा आ गई रहने देंगे इस फंदे को लेंगे ऐसे पीछे साइड में बीच वाला फंदा नहीं लेंगे इन दो फंदो को लेंगे इन दो बनाए था इसके उपर ले लेंगे ऐसे इस तरह से ठीक है फिर रागा आगे करेंगे और लपेट लेंगे टाइटली और यहां पर हमारे कित्ते उल्टे हो गए अब आठ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अब हमारे यहां पर भी तीन फंदे बचे हुए हैं देखें एक यह वाला एक यह वाला एक बीच में तो यह बीच वाला फंदा हम नहीं बनाएंगे थागे को आगे ही रखेंगे ऐसे पीछे से पहला फंदा ले लेंगे और दूसरा फंदा भी ले लेंगे ऐसे बीच वाला फंदा हम नहीं लेंगे यह धागा आगे यह जाली भी बनेगे है हमारी इस तरह से दो फंदों को हम बना लेंगे और तीनों फंदों को निकार लेंगे दो फंदे तो बने वो यहां आगे जो बीच वाला फंदा नहीं बना था वो यह वाला है इसको उठा लेंगे अब जो फंदा हमने नया बनाया है उसको भी इसी नीडल में लेंगे और पंता हमने उठा था उसको पकड़के इसके उपपर से उसे ले लेंगे ठीक है यह ओक्या смотр थागए करेंगे लपेट लेंगे और टायटली इसको सारी उड़टे बना लेंगे तो 4 रोव कंप्लीट हो गई और हमारा पैटन भी गंप्लीट हो गिया है फ्रंट की 4 रोव अगर back side की भी लगाएं तो यह 8 रोव कंप्लीट हो गई तो यहाँ पर हमारा एक pattern एक design गंप्लीट हो जुका है बैक रोव में बना के आते हैं वापस फ्रंट रोव में तो रेखे एक डिजाइन हमारा complete हो गया है यह जो pattern हम बना रहे हैं डिजाइन हम बना रहे ही 13 फंदों में आएगा आपको जब भी कोई भी project बनाना है और यह डिजाइन आपको देना है तो आप 13-13 के multiple में फंदे ले लेंगे और दो उसमें प्लेस कर लेंगे ठीक है तब ही आपका यह बिल्कुल बैठेगा तो आप थोड़ा सा कम और ज्यादा भी कर सकते हैं उसमें 13-13 के multiple में फंदे लेजिए अगर आपके extra side में बच रहे हैं तो extra को side में डाल सकते है तो यहाँ पर मैं एक बार और बता देती हूं आपको कैसे यह pattern हम बैठाएंगे दुब जाली देंगे जाली देने के साथ में इसंदा नुफंद का एक करेंगे तो पहले फंदे को हम इस तरह से पालट लेंगे और दोसंदों का एक करेंगे ठीक हैalo यहाँ तो यहाँ पर दो इसलिए यहां पर जाली देंगे, जाली कैसे देंगे, धागा आगे कर लिया हमने, और इसको लपेट लेंगे, जब भी हम इसको लपेटेंगे, टाइट कर लेंगे थोड़ा सा, उसके बाद हम दो उल्टे बनाएंगे, एक, दो, दो उल्टे बनाने के बाद हम क्या करेंगे, थागा हमारा आगे ही है repeat pattern जो हमने यहाँ शुरू में किया था वही हम करेंगे थागा आगे ही हमारा पहला फंद हम पलट लेंगे और दो फंदों का एक कर लेंगे ऐसे इसे जाली भी होगी एक फंदा कम भी होगी बढ़ भी गया अब पांच फंदे हम simple बनाएंगे अब फंदे को पलटेंगे नहीं ऐसे करेंगे दो का एक simple तरीके से ठीक है धागा आगे करेंगे लपेट लेंगे टाइट कर लेंगे और दोन फंदों को हम उल्टा बना लेंगे ठीक है एक बात का ध्यान रखिएगा जब भी हम देखें यहां पर जाली सुरू कर रहे है यह pattern एक इस साइट से जाली आ रहे है एक इस साइट यहां पर हम फंदे को पलटेंगे यहां पर नहीं पलटेंगे यहां पर पलटेंगे यहां पर मरला सुरू में जो जाली आएगी उसमें हमको फंदा पलटना बहुत जरूरी है बाद में हमको फंदा पलटने की जरूरत नहीं खाली सिंपल तरीके से दो का एक कर लेंगे फिर यहां पर नयाव जो आएगा उसमें हम पहली बार में फंदा को पल्टेंगे दूसरी बार जो जाली जाएगे उसमें नहीं पल्टेंगे ठीक है तो पहली front row complete हो गई है दूसरी back row या back row को गिनने की जरूरत नहीं back row हम ऐसी परले में बना करके उलटा-उलटा बना करके complete हम् peeling करके आते हैं दूसरी रहो तो कि प्राट वाली फिर सरे नुट्भार में आ ऺए हम पहली रहों पहली जौली याली देओ दी दूसरी देंगे देखMO door जो एक बात ये भी देख लीजे देखिए जो सीधे फंदे थे न ये कम होते जा रहे हैं ये उल्टे फंदे बीच के बढ़ते जा रहे हैं साइड में भी हमारे पहले दो थे फिर तीन हुए फिर चार हुए फिर पांच हुए इस तरह से और बीच में दोनु साइड की जाली है तो दो दो फंदे बढ़ेंगे side में हमारा एक ही जाली है तो एक एक फंदा बढ़ेगा बीच में हमारे पहले 2 फिर 4 फिर 6 फिर 8 ऐसे हो गए थे ठीक है तो अब हमारा side में देखे एक फंदा ऐसी ले लिया दूसरा हमने उल्टा बनाया तीसरा एक बड़ा हुआ फंदा तीन हो गए तीन उल्टे बनाने के बाद फिर से आगे हम जाली देने धागा आगे यह हमारा पहला फंदा हम पलट लेंगे और दो फंदो का एक कर लेंगे ठीक है इसके बाद हम तीन फंदे सिंपल बनाएंगे एक दो तीन और इन दो फंदों को हम दो का एक करेंगे और धागा आगे करके लपेट लेंगे जब भी लपेटेंगे थोड़ा टाइट कर लेंगे उसके बाद हम उल्टे बनाएंगे पहली रोमा हमने दो उल्टे बनाए थे अब हम चार बनाएंगे दो त चार उल्टे बनने के बार धागा आगई है हमारा फिर से हम जाली देंगे पहला भंदा पलट लेंगे इस तरह से 2 फंदोगा एक करेंगे और 3 फंदे शिंपल लाएंगे एक, दो, तीन, तीन फंदों के बाद दो फंदों को फिर हम एक करेंगे, घटाएंगे, दो फंदों का एक करेंगे, जाली देंगे, धागा आगे करके, लपेटते हुए जाली देंगे, अब फिर हमारे साइड में तीन बन गए हैं, पहले दो थे, अब तीन बन गए, इसके ब लोटा बनाएंगे तीसरा उल्टा बनाएंगे देखे पहले 2 फिर 3 अब इस बार 4 फंद को पलटते हुए थागए है पीछे की तरफ बनाएंगे तो इस तरह से जाली भी आ जाएगी और फंद भी बढ़ जाएगा और अब हमारे बीच में एक ही फंदा रहेगा यह सिंगल अ पेटेंगे थोड़ा टाइप से इसको पकड़ेंगे एक दो तीन चार पांच छे इस बार हमारी छे फंदे उल्टे हो गए धागा आगे है वापस हमारा पैटन रिपीट आगिया है फंदे को पलट लेंगे दो फंदों का एक करेंगे और एक फंदा हमारा सिंपल बीच में र करेंगे भागा आगे रिफाक लेंगे थाओ फीट लेंगे एक ढ के जाब में चार ठीक है यह को बारे चोड़ा हम किंप्लीट कर लेकर लेते हैं आते हैं वापस लास्ट रों में फरंट की तीन रों complete कर ली हमने मतलब थीन जालिया आ गई है अब हमारी टाश्ट चौठी जाल आएगी देखिए साइड में हमारे उल्टे अब कितते हो गए है एक दो दो नहीं पहले यह सही थे अब तीन हो गए फिर चार हो गए थे अब इस बार हमारे पांच उल्टे हो गए पांच उल्टे के बनाने के बार देखे यहां पर फिर से हमारे तीन फंदे रहे गए एक फली वाला एक दूसरी फली वाला एक बीच वाला ठीक है तो धागा आगे ही रखेंगे हम इस तरह से बैक साइड में देख लेंगे, पहला फंदा बना लेंगे, दूसरा फंदा छोड़ देंगे, तीसरा फंदा लेंगे, दो फंदो को हम बना लेंगे, धागा आगे ही रहेगा जाली आनी है, ठीक है, दो फंदो को बना लिया हमने ऐसे, तीनो फंदो को हम निकाल देंगे, जो बीच वाला फंदा हमारा बनानी है उसको उठा लेंगे ऐसे अब जिस नीडल में हमने उठाए उसी में हमने जो नया फंदा बनाया था उसको ले लेंगे ठीक है यह ऐसे और जो फंदा हमने बुनानी था उसको हम बुने वे फंदे के उपर से ऐसे ले लेंगे तो यह कंप्ल आठ फंदे हो गए हमारे उल्टे बीच में देखे पैटन को समझना बहुत जरूरी है एक दो बार देखेंगे तो आपको पैटन समझना आ जाएगा और स्वेटर में भी मैंने पैटन समझाया है उसमें भी देख लीजिएगा ठीक है धागा आ गई है यहां पे तीन फंदे ह हमारे पास वही हम एक लेंगे, दूसरे को छोड़ के तीसरा लेंगे दो फंदे ले लिए अब धागा आगे यहां आगे से ऐसे दो काएक करेंगे बीच वाला फंदा जो नहीं बनाया था उसको उछा लेंगे ऐसे और इसी नीडल में हम इस वाले फंदे को लेंगे जो हमन और साइड में हमारी जित्ते भी फंदे उल्टे आते हैं वो उल्टे ही आएंगे ऐसे ही तो यहां पर हमने दो पैटन कम्प्लीट कर लिए दो डिजाइन हमने कम्प्लीट कर लिए बैक रो कम्प्लीट करके मैं दिखा देती हूं आपको एक बार यह देखिए यहां पर हमने दो पैटन कंप्लीट कर लिए इस तरह से आएगा कहीं पर कोई कंफ्यूजन हो तो पूछ लीजेगा मुझे कॉमेंट करके ठीक है बागी आपको तेरा तेरा के मंटिबल में फंदे लेने दो फंदे एक्स्रा करने है शुरू में दो फंदे हमारे धागा आगे करके दो फंद नहीं है ठीक है तो कहीं पर आपको कोई हैल पर चाहिए होगी तो मुझे कॉमेंट कीजेगा यह वाली स्वेटर में आपको दिखा दूं जिसमें मैं यह डिजाइन दे रही हूं यह अभी हमारा कंप्लीट नहीं हुआ है यह देखे आर्म होल तक ही बना है यह और इसके बा आर्म है क्योंकि थोड़ा सा एक महिना में काम नहीं कर पाई किसी वजह से तो अब मैं यह काम कर रही हूं तो आप पहले पैटर देख लीजिएगा उसके बाद पार्ट वन पार्ट तू पार्ट थी जो भी आगे को प्रोसेसिंग होगी वो दिखाई जाएगी आप कंप्ल इस वीडियो को यहीं पेहन करेंगे मिलेंगे आपको इसके पार्ट नमबर टू के साथ तब तक के लिए बाई बाई